नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel math Gyan by SK में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे टॉप थर्टी question जो Computer से संबंधित है और आपके आने वाले एग्जाम ग्राम सेवक और राजस्थान हाई कोर्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखें, आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा फर्स्ट question है दोस्तों, बैंकों में चेकों को पढ़ने के लिए निम्न में से कौन सी विधि का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, O M R, M C R, M I C R, Q R. तो दोस्तों इसका राइट answer हमारा क्या हो जाएगा? M I C R, M I C R, magnetic ink character reader. तो ये इसका राइट answer हो जाएगा। नेक्स्ट question देखते हैं दोस्तों, निम्न में से इनपुट डिवाइस नहीं है। तो ये चार डिवाइस दे रखे हैं, तो उसमें अपने को बताना है इनपुट डिवाइस कौन सा नहीं है। तो माउस, स्कैनर, कीबोर्ड, मॉनिटर। तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा दोस्तों हमारा? मॉनिटर। क्या हो जाएगा? मॉनिटर। मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है, तो इनपुट डिवाइस नहीं है। और बाकी ये तीनों क्या है? इनपुट डिवाइस है। कीबोर्ड इनपुट है, स्कैनर इनपुट है, माउस है इनपुट। नेक्स्ट question देखते हैं दोस्तों, Computer का basic सिद्धांत कौन सा है? Option A arithmetic operation, logic operation, भंडारण क्षमता, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों इसका राइट answer क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। तो ये उपयुक्त सभी राइट answer हो जाएगा। नेक्स्ट question देखते हैं हम, चौथी पीढ़ी के कंप्यूटरों का मुख्य पुर्जा है। मतलब चौथी पीढ़ी में हमने क्या यूज किया है वो अपने को बताना है। तो ट्रांजिस्टर, माइक्रो प्रोसेसर, वाल, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा दोस्तों? माइक्रो प्रोसेसर। जो वाल्व है ये फर्स्ट पीढ़ी में यूज हुआ था, ट्रांजिस्टर सेकंड पीढ़ी में। तो इस तरह से आप बता सकते हैं। नेक्स्ट question है दोस्तों, question five, ग्राफिक इमेज को Computer में किसकी सहायता से इनपुट करते हैं? तो ऑप्शन है कीबोर्ड, माउस, प्रोजेक्टर, स्कैनर। तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा? Scanner, option D. Next question है दोस्तों, question नंबर छः, आधुनिक Computer में प्रयोग किए जाते हैं। क्या प्रयोग किया जाता है जो आजकल Computer यूज हो रहे हैं? ट्रांजिस्टर, वीएलआई, वाल, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों इसका राइट answer क्या हो जाएगा? VLSI, very large, very large scale integration इसका फुल फॉर्म है। नेक्स्ट question देखते हैं दोस्तों, question सात है, इंटीग्रेटेड सर्किट किससे बनाई जाती है? इंटीग्रेटेड सर्किट का शॉर्ट फॉर्म क्या है दोस्तों? आईसी। तो आईसी किससे बनाई जाती है ये हमें बताना है। तो इसमें ऑप्शन दे रखे सीसा, तांबा, सिलिकॉन, सोना। तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा? Option C, silicon. Silicon का सिंबल क्या है दोस्तों? एस आई। जो आवर्त सारणी होती है उसमें सिलिकॉन चौदह नंबर परमाणु क्रमांक होता है सिलिकॉन का। तो इस तरह से ये सिलिकॉन के बनाए जाते हैं आईसी चिप।
नेक्स्ट question है दोस्तों हमारा question आठ, Computer हार्डवेयर को अधिक आधुनिक बनाने को कहते हैं। Computer का जो हार्डवेयर होता है उसको अधिक आधुनिक बनाने के लिए बनाते हैं तो हम उसे क्या कहते हैं? Upload, new grade, upgrade, developed. तो क्या बोलेंगे दोस्तों उसको? अपग्रेड। क्या बोलेंगे? अपग्रेड। नेक्स्ट question है दोस्तों हमारा question नौ है, सबसे पुरानी आंकड़े गिनने वाली मशीन है। तो इसमें कई मशीन दे रखी है, तो हमें बताना है सबसे पुरानी आंकड़े गिनने वाली कौन सी है? एबेकस, घड़ी, डिफरेंस, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा दोस्तों? एबेकस। ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा, एबेकस। नेक्स्ट question देखते हैं हम, एक समय में एक साथ एक से ज़्यादा कार्य संपन्न करने वाले Computer तकनीक को क्या कहते हैं? तो multi user, multitasking, multipurpose, multi function. तो इसका राइट answer हमारा क्या हो जाएगा? मल्टीटास्किंग। मल्टीटास्किंग ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। question ग्यारह है दोस्तों हमारा, निम्न में से कौन सा सत-, सत्य नहीं है? तो ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से कौन सा सत्य नहीं है, मतलब ट्रू नहीं है, तो ये हमें बताना है। चैटिंग इलेक्ट्रॉनिक संवाद है, चैटिंग केवल एक व्यक्ति के साथ की जा सकती है, चैटिंग में बहुत से लोग शामिल हो सकते हैं, चैटिंग ईमेल के समान है। तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा दोस्तों? चैटिंग केवल एक व्यक्ति के साथ की जा सकती है। तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा? एक व्यक्ति के साथ की जा सकती है, ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट question है दोस्तों हमारा, Computer में काम करने के लिए किस सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है? तो एप्लीकेशन, सिस्टम, प्रोग्राम, पैकेज। तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट question देखते हैं दोस्तों, कौन सा सॉफ्टवेयर Computer के हार्डवेयर को नियंत्रित करता है? तो इसमें ऑप्शन है एप्लीकेशन, प्रोग्राम, सिस्टम, मेमोरी। तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा? सिस्टम सॉफ्टवेयर हमारा राइट answer इसका हो जाएगा। नेक्स्ट question है दोस्तों हमारा, उस फाइल को क्या कहते हैं जो ईमेल से जुड़ी होती है और ईमेल प्राप्त करने वाले को भेज, भेजते हैं? तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा? इसका राइट answer ऑप्शन सी हो जाएगा, अटैचमेंट। question पंद्रह है हमारा, यात्रा करने वाले प्रयोक्ताओं मतलब यूजर्स के लिए पोर्टेबल Computer कौन से होते हैं? तो पोर्टेबल Computer है जैसे मोबाइल है, ये पोर्टेबल Computer है। तो इस Computer को हम क्या बोलते हैं दोस्तों? मिनी Computer. क्या बोलते हैं? मिनी Computer. मिनी नहीं, माइक्रो Computer बोलते हैं। तो माइक्रो यहाँ ऑप्शन में नहीं है, तो यहाँ लैपटॉप इसका राइट answer हो जाएगा।
लैपटॉप क्या हो जाएगा हमारा? माइक्रो Computer का एग्जाम्पल। question अगला देखते हैं, Computer के आईसी चिप्स किस धातु के बनाए जाते हैं? तो अभी थोड़ी देर पहले हमने बात करी थी आईसी चिप है, तो आईसी किसकी बनती है? तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा दोस्तों? सिलिकॉन की। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, किस पीढ़ी के Computer से मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग शुरू हुआ? तो ये अपने को बताना है, प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी। तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा? थर्ड जनरेशन, मतलब तीसरी पीढ़ी। नेक्स्ट question है, गेटवेज को जोड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है दो बिल्कुल असमान नेटवर्क को। गेटवे होता है वो किसके जोड़ने के लिए यूज किया जाता है, ये हमें बताना है। तो गेटवे इसका राइट answer क्या हो जाएगा? दो बिल्कुल असमान नेटवर्क को, दो बिल्कुल असमान नेटवर्क, ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, निम्न में से कौन सा सिस्टम यूनिट का भाग नहीं है? सिस्टम यूनिट का भाग नहीं है, ऐसा कौन सा ऑप्शन है? तो इसका राइट answer हो जाएगा सीपीयू। सीपीयू इसका राइट answer हो जाएगा। नेक्स्ट question है, एचटीएमएल डॉक्यूमेंट बनाने के लिए निम्न में से किसकी ज़रूरत होती है? तो एचटीएमएल का फुल फॉर्म की बात करते हैं तो क्या होता है? Hyper text markup language. तो दोस्तों टेक्स्ट एडिटर की ज़रूरत होती है, तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, स हो जाएगा इसका राइट answer. अब हम देखते हैं नेक्स्ट question. question 21 देखते हैं, कितने किलोबाइट से एक मेगाबाइट बनता है? तो दोस्तों Computer की लैंग्वेज में मतलब बाइनरी सिस्टम में किलो का मतलब होता है 1024। तो 1024 किलोबाइट से क्या बनेगा? एक मेगाबाइट। तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा? 1024 राइट answer हो जाएगा। अगला question है, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर का सामान्य नाम है। तो मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर को एक साथ बोलते हैं तो हम क्या बोलेंगे उसको? Modem. Modem, M O D E M. तो इसका मतलब क्या होगा दोस्तों? एम ओ का मतलब तो मॉड्यूलेटर और डी ई एम का मतलब डीमॉड्यूलेटर। तो इस तरह से ये इसका राइट answer हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट question देखते हैं अब हम। question है अगला question तेईस है दोस्तों हमारा, निम्न में से कौन सा हार्डवेयर है जो सॉफ्टवेयर नहीं है? तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा दोस्तों? कंट्रोल यूनिट। तो कंट्रोल यूनिट हमारा राइट answer हो जाएगा। नेक्स्ट question है, C, C plus plus, Java किसके उदाहरण है? तो ये है दोस्तों प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के उदाहरण है, ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है तो इसके उदाहरण है। नेक्स्ट question है पच्चीस, प्रथम Computer वायरस का क्या नाम था? जो Computer का वायरस है उसका प्रथम आया था उसका क्या नाम था, ये हमें बताना है। तो इसका राइट answer हो जाएगा क्रीपर वायरस। क्या जाएगा? Creeper virus. अगला question है, Computer के उस विशाल नेटवर्क को क्या कहते हैं जो सारे विश्व में लाखों लोगों को कनेक्ट कर देता है? तो ये इसको क्या बोलेंगे, ये सभी जानते हैं, तो इसको बोलेंगे हम इंटरनेट। तो राइट answer क्या हो जाएगा इसका? द.
अगला question है दोस्तों हमारा question सत्ताईस, किसी Computer में निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? अगला question है question सत्ताईस, किसी Computer में निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो दोस्तों इसमें राइट answer हमारा क्या हो जाएगा? इसका राइट answer हो जाएगा पेंटियम। पेंटियम है जो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है और बाकी सारे ऑपरेटिंग सिस्टम है, एम एस डोस, यूनिक्स और विंडो, ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम है। नेक्स्ट है अट्ठाईस, निम्न में से कौन सा डेटाबेस का मुख्य अवयव है? तो डेटाबेस का मुख्य अवयव है फील्ड भी होता है, रिकॉर्ड भी होता है, डेटाबेस फाइल होता है, तो ये उपरोक्त सभी इसका राइट answer हो जाएगा। question उनतीस है, वेब खाली जगह में एक से ज़्यादा वेब पेज होते हैं जो वेब सर्वर पर स्थित होते हैं, तो इसका राइट answer क्या हो जाएगा दोस्तों? साइट। क्या राइट answer हो जाएगा इसका? साइट। तो ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट question है question तीस, विंडोज डेस्कटॉप पर विभिन्न एप्लीकेशन और डॉक्यूमेंट खाली जगह द्वारा दिखाए जाते हैं, तो किसके द्वारा दिखाए जाते हैं दोस्तों? आइकन्स के द्वारा, जो छोटे छोटे बने रहते हैं आपके पास मोबाइल में भी, जैसे यूट्यूब का अलग आइकन, फेसबुक का अलग, इस टाइप के, उनको क्या बोलते हैं? आइकन। तो दोस्तों इस तरह से ये टॉप थर्टी question थे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। शुभ दिन।